हाई वेलकम टो मैं चनल इस वीडियो में सॉल्व करें इंकुरिशन आप 25, 26, 27 तो ध्यान देजीगा सिखाज इंकम इस 60% मोर देन देट आप सालू वाट परसंटिज सालू इंकम लेस देन सिखाज पहले-पहले दिया है कि सिखाज का इंकम है वो 60% ज्यादा है सालू से तो बोला है तो पूछा क्या है कि कितना परसंट होगा सालू का इंकम लेस सिखाज से मतलब सिखाज से जो है सालू का इंकम कितना परसंट लेस है आपको यह फाइंड करना है तो यहाँ पर सबसे पहले आप सालू और सिखा का exact income find कर लेंगे उसके बाद से हम यहाँ पर जो find करने का तरीका है वो बताएंगे सबसे पहले कर दिए कि सालू का income माल लिजे 100 तो let माल लिजे कि सालू's income is 100 रुपीस यहाँ पर दिया हुआ है कि 60% ज्यादा है सिखा का तो यहाँ पर लिजे सकते हैं हम directly सिखा का जो से income हो जाएगा सिखा's income यह हो जाएगा 160 रुपीस तो हमने दोनों का exact income find कर लिया 100 रुपीस मान करके अब यहाँ पर करना क्या है देखिए सालू का जो income है वह कितना परसेंट लेस है सिखा से तो हम सिखा से कंपेजन कर रहे हैं आपको यहाँ धान देना होगा सालू का income हम सिखा से कंपेजन कर रहे हैं तो सिखा का कितना सालू का कितना कम है सिखा से तो पहले कि अगर यह जितना लेस है required percentage यहाँ पर निकाल लेते हम required percentage is equal to ध्यांद जगा सालू का income कितना less है पहले यह find करिए यहाँ पर लिखिए कि कितना less है वो आपको यहाँ पर find करना पड़ेगा ठीक है तो पहले लिख लिख लिजिए आप सीखा का income क्योंकि सीखा का income ज्यादा है तो 160 में से जब माइनस करेंगे 100 तो यह पता चल जाएगा कि कितना less है सालू की income सीखा से है कि ने तब difference रिखा लेजिए उपर और divide करेंगे हम देखेंगे किस से comparison किया जा रहा है तो सालू का income जो है सीखा के income से comparison किया जा रहा है तो नीचे रहेगा 160 फिर मैं टुपलाई कर लेंगे मतब सीखा का जो income रहेगा वो दिनमेंटर पर रहेगा ना इस इस रिक्वाइड पर सेंटेज यहां पर हम सॉल्व करेंगे तो यह मिलेगा 60 अपान यह होजाएगा 160 multiplied by 100 यहां पर देखेंगे 0 और 0 गेंशिल हो गया यहां से होजाएगा 4 4 16 and 4 25 and 2 2 जा and 2 3 जा 25 तुपलाई 25 तुपलाई 25 तुपलाई 25 अपान 2 पर सेंट सो इसको डेसमें मिक्वाइड करेंगे तो मिलेगा आपको मिलेगा 35.5 पर सेंट 236 और सेवन यहां पर आएगा 37.5 percent So this is your correct percentage Okay 26 Dhyanतेजीजयगा Rs. 3500 is to be shared among 3 people so that the first person gets 50% of the second Who in turn gets 50% of the third यहाँ पर यह कर रहा है कि 3rd जितना पाएगा उसका 50% पा रहा है 2nd वाला और 2nd वाला जितना भी पाएगा उसका 50% 1st परसंट पाएगा इस तरीके से हमें क्या करना है 3500 को 3 लोगों में बाटना है share करना है इस price को तो कैसे हम करेंगे यहाँ पुछा है कि how much will each of them get तो सबसे पहले 3rd वाले को जितना आप मानेंगे X तभी आप backwards में जा सकते हैं find out कर सकते हैं यही 3rd मानेंगे आप X मालीजे कि 3rd वाला पाता है X रूपीज तो 2nd कितना पाएगा 2nd के लिए यहाँ पादियाव आए who in turn who means क्या second gets 50% of the 3rd तो X का 3rd X का जो 50% निकाल लेंगे तो निकल जाएगा 2nd कितना पाया ठीक है तो परज़ा लिख लेते हैं आपर कि 3rd मालीजे कि 3rd का जो share है वो X रूपीज है इतना share है तो 2nd का कितना होगा 2nd percent का तो इसी का 50% लिख देंगे यहाँ पर 50% of X एकाडियन रूपीजन कर रहा है यहाँ मिल जाएगा आपको 50 upon 100 into X means solve कर लेंगे यह कर जाएगा 5 से 2 1 upon 2 मिल जाएगा X upon 2 रूपीज अब जो है second जतना भी पाया है second जतना भी पाया है उसका 50% of the second first person पा रहा है यहाँ पर निकाल लेंगे first person का amount first person जो है 50% of X upon 2 पा रहा है जो भी second का amount रहा होगा उसका 50% निकाल लेंगे यहाँ पर आजाएगा 50 upon 100 multiplied by X upon 2 means यह कट गया 1 upon 2 आगया means यह हो जाएगा X upon 4 रूपीज ठीक है यह आपका है first person का amount यह आपका है second person और यह आपका है third person लेकिन हमें divide करना है 3500 को three parts में तो पहले हमें X value find करना पड़ेगा यहाँ पर देखिए तीनों का share हमने X के farm में निकाल लिया है इन तीनों के इदि हम add करेंगे तो actually 3500 ही आना चाहिए क्योंकि 3500 को ही तो divide कर रहा है इन तीन भागों में तो according to question we can write this one X plus X upon 2 plus X upon 4 यह तीनों को add करेंगे तो इसका result आना चाहिए 3500 ठीक है इतना रुपिज अब यहाँ solve करेंगे और X की value find करेंगे तो यहाँ पर LCM हो जाएगा 4 की इतना आपान वह लिए सकते हैं 1,2 और 4 calcium कितना होगा 4 होगा 1,2 और 4 calcium कितना होगा 4 होगा 1,2 और 4 में यहाँ मिलेगा 4X plus 2,2 और 4 में 2 मिलेगा 2X plus 4,2 और 4 मिलेगा यहाँ पर X ही हो जाएगा is equal to 3500 यहाँ हो जाएगा 3500 यहाँ क्रास में प्लेग कर लिए यहाँ उपर आड़ कर लिए तो 4 और 2,6 और 7 आपको मिल जाएगा यहाँ से 7X is equal to 4 multiplied by this one अब यहाँ से X के value find कर लेंगे it implies X is equal to हो जाएगा 4 into 3500 whole upon 7 7 हो जाएगा 7 और 7,5 जाए 35 यहाँ प्लाई कर लेंगे किना मिलागा 4520 और यहाँ 2 0s और है so 2000 रुपीज X की value आ गई है देखें यहाँ पर X की value means third person जो है वो 2000 रुपीज कासियर मिल राइस को ठीक है तो यहाँ से अब निकाल सकते हैं second कितना पाएगा तो X की value यहाँ पूट करना है second पाएगा यहाँ पर लिख दीजिए 2000 X की value whole upon 2 कटा दीजिए यहाँ पर मिल लेगा 1000 means 1000 रुपीज पा रहा है second वाला first वाला कितना पा रहा है तो X अपन 4 करना पड़ेगा X की value कितने है 2000 तो 2000 अपन 4 करना होगा यहाँ से केजिए लट करेंगे 4,520 तो 500 रुपीज इसका मतलब कि first person पाएगा 500 आंसर आप लिखेंगे यहाँ पर first person पाएगा 500 रुपीज second person पाएगा 1000 रुपीज ठीक है और जो third person है मतलब X X के value यहाँ find किये थे यह लिखे दे हैं यहाँ पर 2000 रुपीज यह हो जाएगा 2000 रुपीज third one and this is your answer for this question तो मैं इसको समझा दियाँ किवल मैं इसको एक तरीके से मैं लिखा नहीं हूँ तो आप लिख सकते हैं actually आसान होता है लिखना कोई दिकत नहीं है okay question number 27 ध्यान देजिएगा after a 20% hike the cost of Chinese VAS is Rs. 2000 what was the original price of the object तो यहाँ पर कर रहा है कि 20% क्या हुआ है hike हुआ है hike means automatic जो price बढ़ जाती है उसको बोलते हैं hike 20% hike हुआ है किसमें Chinese का VAS है Chinese का जो यह VAS है वो Rs. 2000 का हो चुका है तो what was the original price of the object तो original price कितना था यह बोल रहा है यह hike the price है means price बढ़ने के बाद दिया हो गया है 2000 तो बोल रहा है कि original price कितना था तो पहले हम माल लेंगे कि original price X है ठीक है तो let let the original price is equal to X rupees अब देखे X rupees यह the original price है तो X में क्या हुआ था hike हुआ है 20% का means X plus X में 20% हम increase कर देंगे तो यह total hike जो भी जितना भी price आएगा hike होने के बाद वो 2000 आ रहा है is equal to हो गया 2000 यह बन गया हमारा equation अब solve कर लेते हैं तो 2 से 0 कट गया है 2 5 जा 5 से इधर में टपलाई करेंगे 5X और प्लस X मतलब कि आपान 1 ले लिजी यहाँ पर LCM तो आपको मिल जाएगा यहाँ पर X अपान 1 प्लस यहाँ मिल जाएगा X अपान 5 is equal to 2000 so यहाँ पर आप ले लेंगे 5 LCM 1 से करेंगे यहाँ पर मिल जाएगा X प्लस 5 से करेंगे 1 मिल जाएगा X अचा यहाँ से 1 करेंगे यहाँ 5X मिल जाएगा sorry is equal to यहाँ होजाएगा 2000 after that यहाँ मिल जाएगा 6X अपान 5 is equal to 2000 and after solving we will get X is equal to 2000 multiplied by 5 whole अपान 6 so you will get not even number 2 से करेंगे 2 36 and 1000 तो यह उचाएगा 5000 अपान 3 how 5000 अपान 3 तो यहाँ से cancel out करेंगे यह दि तो decimal में आएगा 5 बंजब 5 220 हो गया 5 6 18 and 220 फिर से हो गया 5 6 18 and फिर 5 6 18 point फिर 5 6 18 and again तो हम क्या करेंगे कर सकते हैं तो decimal के बाद यहाँ पर यह 6 जो है कई बार repeat हो रहा है तो हम इसको क्येवल 2 decimal plus तक इसको rounding off कर सकते हैं तो यह मिल जाएगा 166 point यहाँ पर देखें 2 decimal plus तक rounding off करिए तो 6 यह जो 6 है यह 7 हो जाएगा और इसके आगे बाले decimals को हटा सकते हैं यह मिल जाएगा आपको 67 means इतना रूपीज approximately मतलब एक तरह से exact value ही है आप यह तब यह point में कौन लेथा है value तो this much is your answer for this one means initial जो original value है वो कितना है 1666 point 67 ओके यह आपको यह तीनों questions से समझ में आ गया है तो एक like जरूर दीजिएगा okay thank you so much for watching bye